तब संविधान सभा में कितने सदस्य बचे? 289 या 299? फिर दोनों ही खराब आंसर दे रहे हो भाई। 389 तो मेंबर थे टोटल। जब पाकिस्तान अलग मांग करने लगा तब फिर सदस्य संख्या घट करके 299 रह गई। तो फिर अगला क्वेश्चन बता दो, मुस्लिम लीग को संविधान सभा के चुनाव में कुल कितनी सीटें प्राप्त हुई थी? 73। वेरी गुड, बहुत अच्छा। समवर्ती सूची संबंधी जो प्रावधान है वो कौन से देश के संविधान से लिए गए? बोलिए। हाँ जी, कहाँ से बताएं? इनका तो मानना है कि ऑस्ट्रेलिया से लिए गए। आपका मानना क्या है कि समवर्ती सूची संबंधी जो प्रावधान है वो किस देश से लिए गए? फाइनल लॉक कर दें, सामने लिखा इसलिए तो ये तैयारी ऐसे चलेगी क्या? हमारी जो संघीय व्यवस्था है, ये संघीय व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? ऑप्शन है ए अमेरिका, ऑप्शन है बी कनाडा, ऑप्शन सी है जापान और ऑप्शन डी है ए और बी। बोलिए अब क्या करेंगे? अब ए और बी आएगा क्योंकि यूएसए से भी ली गई है और कनाडा से भी ली गई है। तो ये सब आप याद कर लेना। अब आते हैं जहां हमने छोड़ा था कल, प्रस्तावना पर, प्रियम्बल पर। ठीक है। भारतीय संविधान, इस संविधान का महत्वपूर्ण भाग है प्रस्तावना या प्रियम्बल। इसको कोशिश करेंगे आप रट लें, बेशक सिलेबस में नहीं है मगर फिर भी मैं आपको यही एडवाइस दूंगा कि आप इसको रट लो। We the people of India से ये स्टार्ट होती है। हम देखते हैं ना आज के डेट में, आज के समय में चारों तरफ कुछ बड़े-बड़े विद्वान लोग कुछ भी कचरा करेंगे और बोलेंगे हमारा संविधान हमें ये हक प्रदान करता है, और संविधान की उन्हें ए बी सी डी भी नहीं पता है। We the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of states and of opportunity and the promote among, among them all fraternity, assuring the dignity of individual and the unity and integrity of the nation in our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. इसलिए इन इंग्लिश के शब्दों का भी प्रयोग होता है, कुछ शब्द आपको ये पढ़ लेना चाहिए। हम भारत के लोग से ये स्टार्ट होती है कि भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, जिसे सोवरेन कहते हैं, समाजवादी को सोशलिस्ट कहते हैं, पंथ निरपेक्ष का मतलब सेक्युलर हो गया, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए और उसके समस्त नागरिकों। यानी हमारे संविधान की प्रस्तावना का पहली जो लाइन है वो कहती है we the people of India, हम भारत के लोग। यानी ये प्रस्तावना संविधान का दर्शन मानी जाती है, फिलॉसफी मानी जाती है। यहाँ हम लोगों ने घोषणा की हुई है कि हम भारत को क्या बनाएंगे, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बनाएंगे। इसका मतलब ये हो जाता है कि भारत अपने आंतरिक और बाहरी निर्णय स्वयं लेगा, हम किसी ऐरे गहरे से पूछने नहीं जाएंगे। यानी ना तो हम ब्रिटेन से पूछेंगे ना अमेरिका से पूछेंगे। यूक्रेन पर अमेरिका, यूक्रेन पर रूस ने आक्रमण किया, अमेरिका यूक्रेन का साथ दे रहा है और भारत पर दबाव डाला जा रहा है कि हम रूस से जो पेट्रोलियम है, क्रूड ऑयल है, वो ना मंगाएं। मगर भारत ने उस दबाव को किनारे करके अभी तक का सबसे ज़्यादा मात्रा में वो रूस से क्रूड ऑयल मंगा रहा है। ऐसा करने में संभव इसलिए हो पाए हैं क्योंकि भारत अब एक उभरती हुई पावर है, एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, परमाणु संपन्न भी है, हमारे पास बड़ी विशाल सेना भी है, हमारी अर्थव्यवस्था काफ़ी हद तक स्थायी है। <clears throat> अन्यथा यही अमेरिका जब भारत को धमकी देता है तो हम अपने परमाणु परीक्षणों को भी बीच में रोक देते हैं। 1976 में जो कोशिश की गई थी ना परमाणु परीक्षण, तो अमेरिका को पता चल गया था तो बंद करने पड़े थे। तो परिवर्तन आया हुआ है। तो कहने का मतलब है कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न अमेरिका थोड़ी डिसाइड करेगा हमारी आंतरिक पॉलिसी या हमारी बाहरी पॉलिसी के किस देश के साथ हम कैसे संबंध रखेंगे। इसी का आगे शब्द है समाजवादी, यानी हम भारत को कैसा बना रहे हैं, समाजवादी। संविधान में इस शब्द का कहीं उल्लेख नहीं और मूल रूप से ये संविधान में था भी नहीं, इसको बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। तो समाजवादी का मतलब क्या निकाला जाता है, क्या इसका अर्थ होता है, बता पाएंगे? इसका मतलब होता है कि धन और संपत्ति के एकत्रीकरण को रोका जाएगा, सभी को अवसर दिए जाएंगे, है ना, ये मतलब होता है। अर्थव्यवस्था में जैसे एक पूंजीवाद होता है, दूसरा साम्यवाद होता है, उसी से संबंधित है कि संसाधनों पर <clears throat> सभी को समान अवसर मिले। पंथ निरपेक्ष शब्द भी बाद में जोड़ा गया, ये भी बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया। तो पंथ निरपेक्ष का मतलब ये हो जाता है कि हमारा देश जो है वो सभी धर्मों को समान आदर संभाव देगा, किसी एक धर्म को बढ़ावा नहीं दे सकते, किसी एक धर्म के खिलाफ काम नहीं कर सकते। यहाँ सर्वधर्म समभाव की बात की जाती है।
ये संविधान में लिखा हुआ है। हालांकि ये जो शब्द जोड़े गए ये बड़े विवादास्पद हैं, कुछ लोग इस पर क्वेश्चन मार्क लगाते हैं कि इनके जोड़ने का कोई मतलब नहीं, अपनी सुविधा अनुसार इनको जोड़ा गया कि जब <clears throat> दो टू नेशन थ्योरी के आधार पर पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो इस शब्द को आना ही नहीं चाहिए। खैर, सेक्युलर यानी राज्य का कोई धर्म नहीं होगा लेकिन जनता का धर्म होगा और उस धर्म को समान आदर समभाव दिया जाएगा। लोकतंत्रात्मक लोकतंत्रात्मक डेमोक्रेसी यानी जनता का जनता के लिए शासन, इसे लोकतंत्रात्मक व्यवस्था बनाएंगे। गणराज्य, इसे रिपब्लिक कहते हैं। गणराज्य का मतलब ये हो गया कि देश का जो प्रमुख है, तो हमारे देश का प्रमुख होता है राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। ये राष्ट्रपति वंशानुगत हेरिडिटरी परंपरा के आधार पर नहीं आएगा, यानी ये निर्वाचन के माध्यम से चुना जाएगा, बाई इलेक्शन आएगा। इलेक्शन इनडायरेक्ट हो डायरेक्ट हो उससे कोई अंतर नहीं आता, ठीक है। तो रिपब्लिक है, हम भारत के नाम के आगे देखते हैं रिपब्लिक ऑफ इंडिया, लेकिन ब्रिटेन के नाम के आगे रिपब्लिक शब्द कभी नहीं जुड़ता है। डेमोक्रेसी तो जुड़ता है क्योंकि डेमोक्रेटिक है। डेमोक्रेसी अलग शब्द है, रिपब्लिक अलग है, गणराज्य का मतलब अलग है कि head of the nation elected by the people. तो भारत को हम ये बनाना चाहते हैं, अपने राष्ट्र को लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाएंगे, साथ ही साथ संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बनाएंगे और समाजवादी बनाएंगे। भारतीयों को कैसा बनाएंगे, देश के नागरिकों के बारे में ये संविधान क्या कहता है, प्रस्तावना क्या कहती है। <clears throat> तो भारतीय नागरिकों को हमारे संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय दिए गए, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, साथ ही साथ पांच प्रकार की भारतीय नागरिकों को स्वतंत्रता देने की बात की गई है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। दो प्रकार की समताएं हैं, प्रतिष्ठा और अवसर की समता। तो ये सब बातें आपको याद रखने की है। व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए, <coughs> है ना, दृढ़ संकल्प होकर हम इस संविधान सभा में आज दिनांक मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत करते हैं, यानी कि संविधान भारत रूपी शरीर का अंग हो जाता है। अधिनियमित करते हैं, यानी कोई उपदेश नहीं, ये कानून है, एक्ट है, इसका पालन करना पड़ेगा। और आत्मार्पित करते हैं, हमने स्वयं के लिए बनाया है तो हम किसी दूसरे को अर्पित करने नहीं जाएंगे कि प्रभु संभालो, अपने आप को ही अर्पित करते हैं। ठीक, अब इस प्रस्तावना में तीन शब्द मूल रूप से नहीं थे जो जोड़े गए, वो याद रखना है। समाजवादी पहला, दूसरा सेक्युलर यानी पंथ निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष शब्द नहीं है प्रस्तावना में।
इसको बोलचाल में लेकर आ गए, फिर किताबों में भी छापने लगे कि धर्म निरपेक्ष शब्द जुड़ा है। पंथ निरपेक्ष शब्द को स्थान मिला है, जिसका इंग्लिश सेक्युलर होता है। धर्म निरपेक्ष का इंग्लिश भी सेक्युलर ही हो जाता है, लेकिन हिंदी में अर्थ बदल जाता है। और तीसरा शब्द जोड़ा गया है ये पूरा और अखंडता, है ना, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। तो प्रस्तावना को रट लेंगे। प्रस्तावना मानी जाती है कि अधिकांश हिस्सा मिस्टर नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। इसे फिलॉसफी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का दर्शन कहते हैं। दर्शन ये बताता है कि हम किसी घटना, व्यक्ति, वस्तु के बारे में किस प्रकार से सोचेंगे, क्या करेंगे। <clears throat> जैसे बारिश हुई या गर्मी हुई या उमस पड़ी तो इसका जो वैज्ञानिक दर्शन है वो विज्ञान के हिसाब से सोचता है। आध्यात्मिक दर्शन है उसको धर्म से कनेक्ट करने की कोशिश करता है ना। तो संविधान का दर्शन है प्रस्तावना। इसका अर्थ ये भी हो जाता है कि यदि संविधान में कहीं किसी आर्टिकल को समझने में, उसके अर्थ को समझने में कोई परेशानी आती है तो उसका अर्थ हम संविधान की प्रस्तावना के आधार पर लगाएंगे। ठीक है, तो प्रस्तावना संविधान का दर्शन है, लेकिन इसमें जो भी कहा गया है उसे हम कानूनन प्राप्त नहीं कर सकते या कानूनन इसको क्रियान्वित नहीं करवा सकते। कोशिश की जाएगी कि जैसा है वैसा ही काम हो, लेकिन इसे किसी न्यायालय के द्वारा हम इनेक्ट नहीं करवा सकते। इस प्रस्तावना में, इस प्रियम्बल में अभी तक सिर्फ एक बार संशोधन किया गया और उस एक बार के संशोधन से तीन शब्द जोड़े गए। संशोधन हुआ था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976। तीन शब्द मैंने आपको पहले ही बताए, नीचे भी ये लिखे हुए हैं। ठीक, अब <clears throat> मान लो ऑब्जेक्टिव में आ जाए, संभावना कम है, फिर भी पूछ लें क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है? और preamble is a part of constitution. तब ये मैटर सुप्रीम कोर्ट पहुंचा सन 1960 में शुरुआत में। वह प्रकरण जो है वो बेरुबारी प्रकरण के नाम से जाना जाता है। बेरुबारी केस में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय ये दिया, कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। किस आधार पर? <clears throat> तो उन्होंने ये बताया कि चूंकि इसको हम न्यायालय के द्वारा इनेक्ट नहीं करवा सकते, इसलिए प्रियम्बल उसका पार्ट नहीं। आगे जब केशवानंद भारती वाद आता है, केशवानंद भारती वाद वह वाद है जिसने हमारे पूरे संविधान के मूल ढांचे की व्याख्या को स्पष्ट करवाया। इस केशवानंद भारती वाद में सुप्रीम कोर्ट ने यह मान लिया है कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, पार्ट है।
चूंकि ये मूल ढांचे का हिस्सा है तो अब ये, और आगे के अन्य प्रकरणों में भी सुप्रीम कोर्ट ने इस बात की पुष्टि की है, कंफर्मेशन किया है कि हाँ ये संविधान का हिस्सा है। जैसे 95 का एक केस आता है LIC versus consumer education and research centre, उसमें भी उन्होंने माना है कि प्रस्तावना संविधान का भाग है। आप अब आज के समय क्वेश्चन आएगा तो आप क्या लिखेंगे कि हाँ preamble is a part of constitution. प्रस्तावना के जो शब्द थे वो हमने स्पष्ट कर दिए, आपके नोट्स में डिटेल में ये लिखे हुए हैं। जैसे संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, socialist, secular, democratic, republic, justice, पांच प्रकार के हैं, तो, तीन प्रकार के हैं, स्वतंत्रता पांच, समताएं दो, है ना, बंधुता, ये सब बातें आ जाती हैं। <clears throat> अब कुछ और बातें भी हम देख लेते हैं जो संविधान से संबंधित हैं। हमारा संविधान, हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, लिखित रूप में है, और ये विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। विश्व के किसी भी संविधान में चले जाओ, किसी भी देश के संविधान में देखेंगे, इतना लेंदी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। इसके लंबे होने के पीछे कुछ कारण हो गए। होता क्या है कि <clears throat> जो संविधान होता है उसमें कुछ ही मात्र गाइडेंस दे दिए जाते हैं। राज्यों के संविधान अलग होते हैं, लेकिन हमारे देश में राज्य और केंद्र, केंद्र शासित प्रदेश, पंचायतें, सबके लिए एक ही संविधान है। किसी भी देश में मौलिक अधिकार इतना डिटेल में व्याख्यायित नहीं किए गए जितने कि हमारे संविधान में किए गए। इसके बड़े होने के पीछे ये तीन सौ नवासी लोगों में से अधिकांश का वकील होना भी कारण बन जाता है। विभिन्न देशों के सभी प्रावधानों को लेना भी इसका कारण बन जाता है। नागरिकता संबंधी प्रावधान हो, चाहे वोटिंग संबंधी प्रावधान हो, ऐसा लग रहा था कि संविधान सभा के लोगों को अपनी आगे आने वाली पीढ़ी पर बिल्कुल भरोसा नहीं था, इसलिए सब कुछ लिखित में बनाकर चले गए कि तुम ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, ऐसा करोगे तो ऐसा होगा। उन्हें इस बात को समझा ही नहीं कि आगे आने वाले समय में परिवर्तन की आवश्यकता पड़ेगी, और ये परिवर्तन उन्हें करना भी पड़ा। दो साल ग्यारह महीने अठारह अठारह दिन का समय लेने के बाद पहला ही संशोधन सन उन्नीस सौ इक्यावन में करना पड़ा, ठीक है ना। खैर जो भी है, तो विशेषताएं, फीचर, तो संविधान विश्व के विभिन्न देशों से लिया गया, अच्छे अच्छे तत्व जो थे वो सब रख लिए, कोई कमी ना रह जाए इसलिए ये जरूरी माना जाता है। तो ये कोई प्री में पूछने जाने वाला टॉपिक नहीं है, ठीक है। <clears throat> अब ये सारी बातें तो हम समझ चुके कौन से देश से क्या लिया है। अगर हमसे पूछा जाए कि हमारा संविधान अत्यधिक कठोर है या लचीला, कठोर से मतलब होता है कि संविधान में संशोधन करना बहुत कठिन है, और लचीले से, फ्लेक्सिबिलिटी से मतलब ये हो जाता है कि संविधान में संशोधन बड़ी आसानी से किए जा सकते हैं। जैसे कठोर संविधान का उदाहरण है अमेरिकी संविधान। इस संविधान में अभी तक मात्र 27 संशोधन हुए जब से ये बना।
तो हमारे संविधान में कुछ ऐसे पार्ट हैं जिसमें संशोधन करने के लिए काफ़ी कठिन प्रक्रिया का पालन करना पड़ता है और कुछ हिस्सा ऐसा है जो आसानी से संशोधित किया जा सकता है। तो दोनों का समन्वित रूप है, दोनों का मिला जुला रूप हमें देखने को मिलता है। ठीक है, ये बात यहाँ पर हो जाती है। अब <clears throat> नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं इस पर मौलिक अधिकारों। सिलेबस में अगर आप देखोगे तो वहां पर लिखा मिलता है ना कि 1919 का अधिनियम, 1935 का अधिनियम और उसके बाद संविधान की विशेषताएं वगैरह, और फिर आता है मौलिक अधिकार। उन्होंने तो राष्ट्रपति और ये सब दे दिया। अब अगर हम क्रम से चलते हैं, पहले हमें भाग वन पढ़ना था, सेकंड पढ़ना था, फिर तीन पे आते, लेकिन वन और टू उन्होंने अपने सिलेबस से बाहर कर दिए, तो हम सीधे संविधान के भाग तीन पर आ जाते हैं। हमारा संविधान जो है आज 25 भागों में बटा हुआ है। पार्ट थ्री जो है इसमें आर्टिकल 12 से शुरू होंगे और 35 पर समाप्त हो जाएंगे। ये वो संविधान का टॉपिक है जो किसी भी एग्जाम में यदि आप बैठते हो उसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, महत्वपूर्ण है। तो मौलिक अधिकार क्यों रखे गए हैं कि जिससे व्यक्ति को गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार मिल सके, डिग्निफाइड लाइफ मिल सके। पशु की तरह जीवन तो कोई भी जी लेगा, मनुष्य है तो मनुष्य की तरह जीवन जीने जीने के लिए उसे उसके कुछ अधिकारों की स्वतंत्रता होनी चाहिए ना। तो अमेरिकी संविधान से इसको लिया गया। अब जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उनको अगर हम बांटें, उनका बंटवारा करें अलग अलग कैटेगरी में, तो देखो पहली कैटेगरी यानी कि जो हमें मौलिक अधिकार मिले हैं उनके नाम, जैसे सात मौलिक अधिकार मिले थे, अब सिर्फ छह बचे हुए हैं। पहला है राइट टू इक्वालिटी यानी समता का अधिकार, दूसरा आता है स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा आता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा संस्कृति और शिक्षा संबंधी, और अंतिम है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो एक वर्गीकरण तो हमारा यही हो गया। दूसरा वर्गीकरण हम जो मौलिक अधिकार हैं उसमें वे अधिकार जो सिर्फ और सिर्फ भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए हैं, अन्य देश से आने वाले लोगों को जो घूमने आते हैं या कार्य करने आते हैं उनको ये अधिकार नहीं मिले हैं, तो एक श्रेणी वो बना दी। जैसे उदाहरण के रूप में आर्टिकल 15, 16, 19, 29, 30, ये ये सारे आर्टिकल अभी क्रम से हम देख लेंगे। तीसरी श्रेणी बन जाती है कि वे मौलिक अधिकार जो भारत भूमि पर जो भी है, चाहे भारतीय हो या गैर भारतीय, सभी को वह अधिकार मिलते हैं। जैसे ये आर्टिकल लिखे हुए हैं ना, तो तीन कैटेगरी तो मौलिक अधिकारों की ये बन गई। चौथी मौलिक अधिकारों की कैटेगरी होती है कि मौलिक अधिकारों को हम नकारात्मक की श्रेणी में भी रखेंगे। कुछ फंडामेंटल राइट्स निगेटिव हैं और कुछ फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो पॉजिटिव हैं।
निगेटिव का मतलब ये रहता है कि मौलिक अधिकारों के द्वारा राज्य पर कुछ प्रतिबंध लगाए जाते हैं। राज्य से मतलब क्या होता है, तो उसकी परिभाषा आर्टिकल नंबर 12 में की गई है। <clears throat> इसमें लिखा भी है कि भारत सरकार, संसद, राज्य सरकार, राज्य के विधानमंडल या ऐसी कोई संस्था, अथॉरिटी जिसे कानून बनाने का, नियम उपनियम बनाने का अधिकार हो, उसे राज्य कहते हैं। तो इनके ऊपर कुछ करने से प्रतिबंध लगाते हैं। जैसे आर्टिकल नंबर 14 का उदाहरण लें, इसमें लिखा है विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, equality before law and equal protection of law, यानी कोई भी कानून ऐसा नहीं बनाया जा सकता जो लोगों के बीच में भेदभाव करता हो। कानून बनाएगा कौन, संसद बनाए या विधानमंडल? तो कानून अगर ऐसा बनाते हैं जो लोगों के बीच भेदभाव करता है तो वो कानून नहीं बना सकते, सुप्रीम कोर्ट उसे कैंसिल कर देगा। तो राज्य के ऊपर प्रतिबंध लगाता है, इसलिए इसे नेगेटिव मान लेते हैं। ठीक, दूसरी तरफ कुछ मौलिक अधिकार जो हैं जिन्हें पॉजिटिव माना जाता है, सकारात्मक माना जाता है। सकारात्मक इस सेंस में कि ये नागरिकों को कुछ करने की सुविधाएं देते हैं, कुछ स्वतंत्रताएं प्रदान करते हैं। जैसे आर्टिकल नंबर 25 कि कोई भी व्यक्ति अपने अंतःकरण के अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकता है, उसके अनुसार वो पालन कर सकता है, इस पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। तो इसलिए एक नकारात्मक हो गया, एक सकारात्मक हो गया। पांच प्रकार से इन मौलिक अधिकारों का किया वर्गीकरण। क्रम से आर्टिकल नंबर 12 से स्टार्ट कर देते हैं। आर्टिकल नंबर 12 या अनुच्छेद क्रमांक 12 में डेफिनेशन या स्टेट को डिफाइन किया गया है। तो स्टेट बता दिया अभी, इसे हम राज्य कहते हैं। ओके, आप <clears throat> जब डीसी बनोगे, डीएसपी बनोगे और फिर जो शक्तियों का उपयोग करोगे, जैसे किसी व्यक्ति को आप डीएसपी बनते हैं और किसी व्यक्ति को अरेस्ट करते हो, तो आप व्यक्तिगत उसे बंधक नहीं बनाते हो, आप राज्य के एजेंट के रूप में, प्रतिनिधि के रूप में, राज्य के कार्यकर्ता के रूप में ये कार्य करते हो। इसलिए <clears throat> यहाँ आपके खिलाफ कोई केस नहीं होता है। और अभी आप किसी को बंधक बना लो तो एफआईआर हो जाएगी, तुम्हें डकैत घोषित कर दिया जाएगा, मुकदमा चलेगा, है ना। तो राज्य से मतलब है इनकी शक्तियों का प्रयोग करने वाली संस्था, वो सब राज्य कहलाते हैं। आर्टिकल नंबर 13 जो है, 13 नंबर आर्टिकल, वो क्या कहता है? वो ये बताता है कि यदि कोई ऐसा कानून बनाया जाए, इसके वैसे दो भाग हैं आर्टिकल नंबर 13 के, लेकिन हम इसको एक ही तरीके से याद कर सकते हैं कि अगर कोई ऐसा कानून बनाया जाता है जिससे हमारे किसी मौलिक अधिकार का वायलेशन हो, उल्लंघन हो, तो ऐसा कानून सुप्रीम कोर्ट के द्वारा निरस्त कर दिया जाएगा, या किसी एक सीमा तक पूरे के पूरे मौलिक अधिकार को जैसे समाप्त नहीं किया, कुछ हिस्से को समाप्त कर देता है, तो वह कानून उस सीमा तक कैंसिल हो जाएगा। तो किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है तो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा उसे जीरो या शून्य घोषित कर दिया जाएगा, या उस सीमा तक निरस्त होगा जिस सीमा तक वह मौलिक अधिकार का उल्लंघन करता है। दो पार्ट कैसे मान लेते हैं? दो मानते थे कि संविधान लागू होने के पहले के कोई कानून भी तो चल रहे हैं, आज भी चल रहे हैं ना, तो उनसे भी कहीं ऐसा होता है, और संविधान लागू होने के बाद नया कानून बनता है तो उसके संदर्भ में, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 12 और 13, 12 में स्टेट को डिफाइन किया, 13 में सुप्रीम कोर्ट का एक प्रकार से ये जुडिशियल रिव्यू का पावर भी है। मूल रूप से सात अधिकार थे, लेकिन जनता सरकार के द्वारा 1978 में संविधान में संशोधन किया गया, जिसे हम फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कहते हैं। इस अमेंडमेंट के द्वारा एक पूरे के पूरे मौलिक अधिकार को हटा दिया गया, राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार। तो इसलिए मौलिक अधिकारों की संख्या घट करके अब छह बची हुई है। <clears throat> इन सब के अंदर आने वाले जितने आर्टिकल हैं वो सब हम डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे राइट टू इक्वालिटी में 14 से लेके 18, पांच अनुच्छेद आते हैं। राइट टू फ्रीडम में 19 से लेके 22 तक, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में दो article, right to freedom of religion में 25 से 28 तक, कल्चरल एंड एजुकेशनल में दो आर्टिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज में एक आर्टिकल। सबसे पहले पहला मौलिक अधिकार राइट टू इक्वालिटी, समता का अधिकार। पूछे जाने की इसमें संभावना ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले आर्टिकल नंबर 14, इसको कोशिश करो रटो, ऐसा कैसा है ना, समझ में तो आएगा मगर इसकी लैंग्वेज को भी आपको रटना पड़ेगा। विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, विधि या equality before law and equal protection of laws. आधा हिस्सा ये है और आधा हिस्सा ये है, ये दो भागों में और दो अलग अलग देशों से लिया गया है। पहला जो पार्ट है जिसे हम विधि के समक्ष समता कहते हैं, इसको नेगेटिव सेंस में लिया जाता है, यानी कि कानून सभी के साथ समानता का व्यवहार करेगा, चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, चाहे मेल हो, फीमेल हो, बच्चे हो, कानून सबके साथ एक जैसा व्यवहार करेगा। सुनने में तो हमें ऐसा लगता है कि ये तो अच्छी बात है, कानून तो कोई भेदभाव नहीं करता, लेकिन आप सोचो कि एक <clears throat> व्यक्ति कानून बनाया गया कि वो सजा जो एक एडल्ट को दी जाती है वही एक बच्चे को दी जाए, तो ये तो अच्छा नहीं होगा ना।
तो पहली इस कारण से नकारात्मक मानी जाती है, यानी सभी व्यक्तियों को समान प्रकार की सजा मिलेगी अगर उन्होंने समान प्रकार का क्राइम किया है, इसमें किसी भी आधार पर कोई भेदभाव नहीं करते हैं। ठीक, दूसरा आता है विधियों का समान संरक्षण, यानी कानून सबके साथ समानता का व्यवहार तब करेगा जब उन लोगों की एक प्रकार से उनके अंदर समानता हो, यानी एक ग्रुप के अंदर एक जैसा व्यवहार करेगा, ठीक है ना। तो जब उनकी स्थिति परिस्थिति एक जैसी होगी तो कानून समान रूप से लागू होगा। जैसे मान लो एक तरफ अंबानी हो, अडानी हो, टाटा बिरला जो भी हो, वो जितना कमाते हैं उन पर जितना डायरेक्ट टैक्स इम्पोज करती है, जैसे डायरेक्ट टैक्स इनकम टैक्स लगता है, जितना वो टैक्स भरते हैं तीस परसेंट मैक्सिमम रेट है, उतना ही सभी को देना पड़े। यानी एक व्यक्ति जो दिन में सिर्फ सौ रुपये कमाता हो या महीने में एक हज़ार रुपये कमाता हो, उसको भी तीस परसेंट भरना पड़े, और दूसरी तरफ जिसके पास अथाह संपत्ति है उसको भी तीस परसेंट भरना पड़े, तो ये तो ठीक बात नहीं हुई ना। इसलिए यहाँ भेदभाव किया जाता है। आपने देखा होगा कि आयकर की अलग अलग स्लैब हैं, वार्षिक आय के आधार पर उसको अलग अलग ढंग से बांटा गया है। तो विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण एक अमेरिका से लिया गया है, एक ब्रिटेन से लिया गया है। क्लियर है ये बात? तो चौदह नंबर का आर्टिकल समता के अधिकार का प्रमुख आर्टिकल है। पंद्रह नंबर का आर्टिकल अनुच्छेद पंद्रह क्या कहता है कि किसी भी व्यक्ति के साथ राज्य के द्वारा कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा इन पांच या इनमें से कोई किसी भी एक आधार पर। वो पांच कौन से आधार बताए हैं? धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, लिंग या जेंडर के आधार पर, जेंडर यानी मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, नस्ल रेस जिसे कहते हैं, और जन्म स्थान। इन पांच या इन पांच में से किसी भी स्थान पर राज्य के द्वारा, राज्य आर्टिकल ट्वेल्व, कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। अब राज्य तो करेगा ही नहीं, लेकिन वे संस्थाएं जो लोगों के लिए काम करती हैं, जैसे आपने दुकान खोली, आपने होटल रेस्टोरेंट खोला, प्राइवेट है, मगर उसमें भी आप इन पांच आधारों पर भेदभाव नहीं कर सकते। आप ये नहीं कर सकते कि मैं सिर्फ एमपी वालों को खाना खिलाऊंगा या मैं सिर्फ पुरुषों को अंदर आने दूंगा, क्योंकि आपने पब्लिक यूज के लिए ये काम किया है, तो फिर इन पांच आधारों पर आप कोई भेदभाव नहीं कर सकते। जैसे अब भेदभाव हो सकता है, लिकर शॉप है, शराब की दुकान है, तो वहां पर अठारह वर्ष से कम आयु के व्यक्ति को शराब नहीं बेची जाएगी, क्योंकि शराब स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है और इसलिए बच्चों को उसके सेवन से वंचित किया जाता है। फिर कोई ये बोले कि ये तो आर्टिकल नंबर पंद्रह का उल्लंघन हो गया, नहीं, पंद्रह का उल्लंघन नहीं हो गया ना। तो no discrimination will be made by state on the ground of religion, caste, sex, race, place of birth.
वर्थ स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं है, लेकिन निवास के स्थान पर है, क्योंकि यहाँ जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते, लेकिन मूल निवासी आप कहाँ के हो इस आधार पर राज्य भेदभाव करते हैं, अपनी नौकरियों में करते हैं, प्राथमिकताएं देते हैं कि हम राज्य के निवासियों को ज़्यादा स्थान देंगे, ठीक है। लेकिन पंद्रह में यह भी कहा गया है, हर आर्टिकल में किंतु परंतु जोड़ा है कि बच्चों और महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान किए जा सकते हैं, ठीक है, तो उसे उसका उल्लंघन नहीं माना जाता। तो पंद्रह नंबर क्लियर होगा। अब आते हैं आर्टिकल नंबर सोलह, ये भी वही बात करता है, मगर इन पांच आधारों पर ये सरकारी नौकरियों में यानी लोक नियोजन, धर्म, जाति, लिंग, नस्ल, जन्म स्थान या इनमें से किसी आधार पर पब्लिक नियोजन यानी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं। लेकिन फिर वही बात आ जाती है, है ना, कि बैकवर्ड क्लासेस, ट्राइब्स, इनके लिए आरक्षण का प्रावधान किया जा सकता है। आरक्षण सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ेपन के हिसाब से दिया जाता है। इंदिरा साहनी प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि सभी प्रकार का रिजर्वेशन 50% की सीमा से ज़्यादा नहीं हो सकता। कोई भी रिजर्वेशन जोड़ लो, चाहे S C, S T, O B C या अन्य। अब कई राज्य सीमा को पार कर चुके हैं, मध्य प्रदेश भी इसको पार कर चुका है। लगातार जो भर्तियां आ रही हैं 50 के ऊपर ही जा रही हैं, कई राज्य कर चुके हैं। वो सारे प्रकरण अभी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। नौकरियां हो गई लोगों की पाँच पाँच सात सात दस दस सालों की, अभी वो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग ही चल रहा है, ठीक है। तो 16 नंबर का पब्लिक पोस्ट यानी लोक नियोजन में भेदभाव से रोकता है। आर्टिकल नंबर 17 क्या कहता है कि अस्पृश्यता या छुआछूत का अंत कर दिया गया है, एबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, कि व्यक्ति कोई भी हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, सच तो यही है, ट्रुथ तो यही है कि जब उसका जन्म होता है तो शूद्र के रूप में जन्म होता है, कोई भी हो, और एक पशु के रूप में जन्म होता है, ऐसा मान लो व्यक्ति मनुष्य मनुष्य तब बनता है, कहते हैं ना मनुष्य बायोलॉजिकल एनिमल है, सोशल एनिमल तब बनता है जब उसके अंदर समझ आती है, उसका समाजीकरण होता है, तब जाके वो सामाजिक प्राणी बनता है। तो जब सारे एक ही जैसे हैं तो फिर उनके बीच में भेदभाव क्यों? ये अछूत है या इसके हाथों का पानी नहीं पी सकते, इसके साथ खाना नहीं खा सकते। तो संविधान ने इस प्रकार की जो बुराइयां हैं उसको अंत कर दिया है और इसके रिगार्डिंग एक सिविल प्रोटेक्शन एक्ट 1955 बनाया, उसमें डिटेल में प्रावधान भी किए गए हैं। पहले हमारे सिलेबस में होता था, अब हटा दिया गया। आर्टिकल नंबर 18, इसमें यह कहा गया है कि सभी प्रकार की उपाधियों का अंत कर दिया गया है, लेकिन फिर यहाँ पर वो उपाधियों में शिक्षा, संस्कृति और आर्मी में जो उपाधियाँ दी जाती हैं वो दी जा सकती हैं। जैसे भारत रत्न मिलता है, पद्म पुरस्कार मिलते हैं, या मिलिट्री में शौर्य चक्र मिलते हैं, कीर्ति चक्र मिलते हैं, तो ये उपाधियाँ दी जा सकती हैं। कोई भी भारतीय व्यक्ति दूसरे देश से उपाधि ग्रहण नहीं कर सकता है जब तक कि राष्ट्रपति से उसे इस बात की अनुमति ना मिल जाए, है ना। और ये जो उपाधियां मिलती हैं, इसमें कहा तो ये गया है कि व्यक्ति अपने नाम के आगे इन उपाधियों का प्रयोग नहीं करेगा, लेकिन हमारे हिंदुस्तान में उपाधियों का प्रयोग सबसे पहले करते हैं, नाम का प्रयोग बाद में करते हैं। इवन आपने देखा होगा राजनेताओं को तो छोड़ दो, उनकी तो रीढ़ की हड्डी होती ही नहीं है। प्रशासनिक अधिकारी, जैसे मान लो कोई कलेक्टर रहा, अब रिटायर हो गया, तो भी उसकी गाड़ी पर कलेक्टर लिखा होगा और यहाँ पर छोटा सा लिखवा लेगा पूर्व, है ना। ये तो कोई उपाधि नहीं है, लेकिन फिर भी वो क्या लिख रहा है, ये सब कर रहा है। विधायक प्रतिनिधि, विधायक बड़ा सा लिखा है होगा, प्रतिनिधि छोटा सा, है ना। पद्म श्री, श्री श्री, और फिर नाम बाद में लिखा जाएगा। तो हिंदुस्तान में दिखावा, चूंकि हिंदुस्तान क्या ह्यूमन टेंडेंसी है कि हम अपनी उपलब्धियों का ज़्यादातर लोग प्रचार करते हैं। तो ये 14 से लेके 18 तक के 5 आर्टिकल कंप्लीट हो जाते हैं, जिसमें समता के अधिकार की बात की गई है। दूसरा मौलिक अधिकार स्वतंत्रता का अधिकार, आर्टिकल 19 से 22 तक चलेंगे। आर्टिकल 19 में 6 प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई हैं भारतीयों को। पहली स्वतंत्रता है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी हम अपनी बात कहने के लिए, अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए स्वतंत्र हैं, मौखिक रूप से, लिखित रूप से, किसी भी माध्यम से। मगर शुरुआत में ही क्लियर कर देते हैं कि ये सारी स्वतंत्रताएं सीमित हैं, अनलिमिटेड नहीं है, इनको सीमित किया जा सकता है। किस आधार पर? लोकाचार और सदाचार की सीमाओं को ध्यान में रखते हुए। आप ऐसी बात नहीं कह सकते जिससे हमारे समाज का जो सद्भाव है वो खराब हो जाए। आप लोगों को देश के खिलाफ नहीं भड़का सकते हो। तो इस आधार पर जो है कई सारे लोग अपनी बात कह देते हैं और बोलते हैं कि हमें तो स्वतंत्रता है अभिव्यक्ति की, हम कुछ भी कर सकते हैं। तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता उस व्यक्ति को है जिसमें समझ हो। ढोर गंवारों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं दे सकते, जो अपने को समझदार तो समझते हैं लेकिन देशद्रोही, देश विरोधी नारे लगाते हैं। मीडिया को, प्रेस को जो स्वतंत्रता मिली है कि वो न्यूज में जो चीज़ें छापता है, तो वो भी इसी आर्टिकल के तहत। और मीडिया का स्तर देखो, कोई न्यूज आप पढ़ो, उस न्यूज में उन्होंने लिखा होगा कि आ, कहीं दंगा हो गया, तो लिखेगा कुछ लोगों ने आ, ये किया।
नाम स्पष्ट नहीं कर रहा है वो कि किस संप्रदाय के थे, विशेष संप्रदाय शब्द लिख देगा, वो ये नहीं बताएगा कि ये पर्टिकुलर कौन सा संप्रदाय है। और हिंदुओं ने करा होगा तो स्पष्ट लिख देगा। तो ये सब भी भेदभाव चलता है, ठीक है। नेक्स्ट, और मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लो कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई कार का, बाइक का, और गंभीर रूप से कोई घायल हो गया या मौत हो गई, न्यूज़ में आता है कि ट्रक ने मारा, बाइक को मारा या इसने मारा, ये घायल हो गया ये, मगर उस कंपनी का नाम नहीं लिखते, वो को कौन सी कंपनी की कार थी या कौन सी कंपनी की बाइक थी, कभी नहीं छापते। क्यों नहीं छापते? क्योंकि वो कंपनी वाले इनके ऊपर केस कर देते हैं कि आप ऐसा छाप के ये दिखा रहे हो कि हमारी कंपनी की गाड़ियाँ खराब होती हैं, ऐसा कभी नहीं छापते, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट, अगली स्वतंत्रता है शांतिपूर्ण और बिना हथियारों के सभा या सम्मेलन करने की। आप कोई भी सभा कर सकते हो मगर वो शांतिपूर्ण हो। आप देश की सरकार के खिलाफ भी विरोध कर सकते हो, आप राज्य सरकार के खिलाफ भी विरोध कर सकते हो, मगर उनके विचारों के खिलाफ विरोध करो, हथियारों के बल पर नहीं कर सकते, है ना। सरकार की व्यवस्था के संबंध में यदि आपको लगता है कि ये ठीक नहीं है तो बिल्कुल आप सभा कर सकते हो। जैसे लोग क्या करते हैं, रैलियां निकालते हैं, ज्ञापन देते हैं और झंडे भी जलाते हैं, काले झंडे भी दिखाते हैं, पुतला दहन करते हैं ना। तो जब पुतला दहन किया जाता है जिसमें सीएम का किया जाए या पीएम का किया जाए, तो पुलिस उस पुतले को बचाने का प्रयास करती है, उसको लेकर के भागती है, ठीक है। अगर उनका काफिला निकलता है तो काले रंग वालों को आने नहीं दिया जाता है, तो ऐसा लगता है कि अरे ये तो सीधे सीधे आ जाएगा। तो शांतिपूर्ण ये सब चीजें करने का अधिकार है। कोई भी समूह बना सकते हो, संघ बना सकते हो, संस्था बना सकते हो, उसकी स्वतंत्रता है। लेकिन समूह संस्था से मतलब है आप राजनीतिक संस्था बना लो, आप सामाजिक बना लो, आप शैक्षणिक बना लो, लेकिन आप ये सोचो मैं नक्सली जैसी संस्था बनाऊं, समूह बनाऊं, आतंकवादियों जैसी संस्था बनाऊं, तो वो सब नहीं कर सकते, वो गैर कानूनी हो जाता है। भारत में, भारत की जो टेरिटरी है उसमें बिना रोक टोक के आप भ्रमण कर सकते हो, ठीक है ना, बिना रोक टोक के आप उसकी भ्रमण कर सकते हो, कहीं पर भी निवास करने की स्वतंत्रता है। और आप अपना जीवन यापन कैसे करेंगे, आप अपनी पसंद का व्यवसाय कर सकते हो, तो ये सब स्वतंत्रता है। अब जीवन यापन कैसा करेंगे, मैं चोरी करूंगा, मैं लोगों को लूटूंगा, तो ये सब नहीं अलाउ है। आप नौकरी करना चाहते हैं, आप कोई व्यापार बिजनेस करना चाहते हैं, आप किसान बनना चाहते हैं, कर सकते हो। तो ये सारी स्वतंत्रताएं असीमित नहीं हैं, इन्हें सीमाओं में बांधा गया है, इन पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। नेक्स्ट है आर्टिकल नंबर 20। इसमें तीन प्रमुख प्रावधान है, महत्वपूर्ण है ये आर्टिकल, है ना। तो पहली बात इसमें ये बोली गई है कि किसी भी व्यक्ति को ऐसे किसी अपराध के लिए दोषी नहीं ठहरा सकते कि जब वह अपराध घोषित न किया गया हो। कहने का अर्थ ये है, आज कितनी है, 12 अप्रैल है ना। अब 12 अप्रैल को मान लेते हैं कि भारत में हेलमेट न पहनना सिर्फ आपका चालान करवा सकता है। यही होता है, अगर आप हेलमेट नहीं पहने हो, बाइक चलाते हो, तो अधिकार है ट्रैफिक नियमों के तहत कि आपका चालान किया जा सकता है। आपने अगर पहले भी ऐसा कार्य किया तो हो सकता है आपका ड्राइविंग लाइसेंस कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दें, ये भी प्रावधान होते हैं। लेकिन पता चला कि सरकार ने 13 अप्रैल को ये कानून बना दिया है कि जो हेलमेट नहीं पहना है उसे 30 दिन की जेल होगी, कारागार में भेजा जाएगा। अब वे लोग जो 12 अप्रैल को हेलमेट नहीं पहने थे उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग कर ली गई है, तो क्या अब उनको भी जेल भेजेंगे? नहीं भेजेंगे। क्यों नहीं भेजेंगे? क्योंकि 12 अप्रैल के दिन हेलमेट ना पहनना ऐसा सजा, ऐसी अपराध नहीं था कि जिसके लिए जेल हो सके। तो किसी भी व्यक्ति को ऐसे किसी अपराध के लिए दोषी नहीं ठहरा सकते जो उस समय अपराध ना हो। यानी इसका मतलब हुआ कि कोई भी कानून बैक डेट से लागू नहीं होता, भूतलक्षी नहीं होते हैं कानून, आगे के लिए लागू होते हैं। ठीक है, एक बात। दूसरा इसमें क्या लिखा हुआ है? तो दूसरा इसमें लिखा है कि एक अपराध की सिर्फ एक ही बार सजा दी जा सकती है, एक अपराध की एक से ज्यादा बार सजा नहीं दे सकते हो। एक व्यक्ति ने चोरी की, चोरी की जो सजा होगी उसको मिलेगी, लेकिन वो जब जब दिखे तब तब उसको सजा देने लगो, ऐसा नहीं कर सकते है ना। तो एक अपराध की सिर्फ एक बार ही सजा दी जा सकती, एक से अधिक बार सजा नहीं दी जा सकती। तीसरा कि किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। क्राइम किया है, अब उसके क्राइम को सिद्ध करना ये जिम्मेदारी पुलिस की है, प्रोसिक्यूटर की है। उसको, उसके ऊपर दबाव नहीं डाल सकते कि उसको बोलें कि आप स्वीकार कर लो। इस कारण से जैसे किसी ने क्राइम किया है, पुलिस उसे गिरफ्तार करती है, फिर उससे बोलती है कि आप उसको क्या करो, आप उसे स्वीकार कर लो, अपना जुर्म जो है कबूल कर लो, और उसे मारती पीटती भी है। अब वो पुलिस के सामने अगर मान लो स्वीकार कर भी लेता है, कह भी देता है कि हाँ मैंने क्राइम किया है, साइन वाइन भी कर देता है, लेकिन जब कोर्ट में वो पेश किया जाएंगे डॉक्यूमेंट तो वहाँ वो मना कर सकता है। वो कह सकता है कि पुलिस ने मुझे मारा, मुझे मेरी जान बचानी थी, इसलिए उन्होंने झूठे साइन करवाए, झूठे सिग्नेचर कराए। तो पुलिस के सामने दी गई गवाही को कोर्ट कभी भी एडमिट नहीं करता है, स्वीकार नहीं करता है। तो फिर क्या पुलिस बिना पढ़े लिखों की फौज है क्या? उसे मालूम नहीं है कि कानून में ऐसा प्रावधान है, इसको हम मारेंगे तो ये जज साहब के सामने जाके मुकर जाएगा। लेकिन पुलिस सिर्फ उसका स्वीकारनामा नहीं लेती है, बट उससे पूछेगी कि आपने ये क्राइम किया था, कब किया था, कितने बजे किया था, कौन-कौन थे, क्राइम करने में कौन से हथियार का आपने प्रयोग किया था, हथियार कहाँ फेंका, कौन से कपड़े पहने थे, वो कहाँ आपने छोड़े, उन सबूतों को, उन एविडेंस को इकट्ठा करेगी, फॉरेंसिक से जांच करवाएगी, तो उसकी कहानी से उनका मिलान करवाएगी। वो मना भी कर देता है इसके बाद तो भी एविडेंस थोड़ी झुटलाए जा सकते हैं, तो फिर इस पर ये कहाँ से आए, इसलिए वो मारपीट का प्रयोग करते हैं कि बताओ। ठीक है, article number 20। Next article number 21, ये जापान के संविधान से लिया गया है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, यानी किसी भी व्यक्ति के व्यक्ति को हम तब तक दंड नहीं दे सकते जब तक कानून में कोई प्रावधान ना हो। कानून का पालन किए बिना हम उसे किसी भी कार्य के लिए दंडित नहीं कर सकते। इसका अर्थ ये हुआ कि अजमल कसाब भारत पर आक्रमण करने आए थे, पाकिस्तान के भेजे गए 8 टेररिस्ट थे, उसमें एक जीवित इसको पकड़ा गया था, आतंकवादी था, अंधाधुंध गोलियां चलाई, कई सारे लोग मारे भी गए थे। तब भी उसको गिरफ्तार किया गया, विशेष अदालत में प्रकरण चला, उसके बाद हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, राष्ट्रपति के पास तक पहुंचता है, फिर उसे फांसी की सजा दी गई। यानी कानून की पूरी प्रक्रिया का पालन किए बिना किसी भी व्यक्ति को हम दंडित नहीं कर सकते हैं। ओके, अब ध्यान रखना है ये आर्टिकल नंबर 20 और 21 के बारे में कि मौलिक अधिकार जो हैं, इन मौलिक अधिकारों को हम सस्पेंड कर सकते हैं, ऐसा प्रावधान है। जब आपातकाल लगा हो, इमरजेंसी हो, अलग अलग प्रकार की इमरजेंसी होती है, उसमें अलग अलग प्रकार के मौलिक अधिकारों को स्थगित किया जाता है, लेकिन किसी भी प्रकार की इमरजेंसी हो, आर्टिकल नंबर 20 और आर्टिकल नंबर 21 के जो प्रावधान है उन्हें किसी भी स्थिति में नहीं रोक सकते। इमरजेंसी लगी है तो इसका अर्थ ये नहीं हो गया कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध की 10 बार सजा दे दो, या ऐसा कोई कानून बना दो जो बैकडेट पे लागू हो जाए, या उसको मजबूर करो कि स्वयं के विरुद्ध ही वो गवाही देने लगे कि हम, ठीक है। और ना ही कानून की प्रक्रिया का पालन किए बिना हम किसी को दंडित कर सकते हैं, इमरजेंसी लगी है तो भी। तो 20 और 21 दो ऐसे आर्टिकल हैं जो किसी भी स्थिति में सस्पेंड नहीं होते हैं। आगे चल करके एक नया आर्टिकल जोड़ा गया, नया अधिकार भी कह सकते हैं, शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन 21A। संविधान में संशोधन हुआ छियासीवां 2002 और आगे चल करके 2009 में कुछ सुधारों के साथ पारित हुआ और 1 अप्रैल 2010 को इसे लागू कर दिया जाता है। इसमें ये प्रावधान है कि 6 से 14 आयु वर्ग के जो बालक बालिकाएं हैं उन्हें अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। पहले क्लास 5 तक, अब 8 तक की उनके लिए शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। इसके तहत, राइट टू एजुकेशन के तहत आप देखते हो कि प्राइवेट स्कूलों में भी कुछ सीटें रिजर्व की जाती हैं और लॉटरी के माध्यम से वहाँ बच्चों को एडमिशन दिए जाते हैं। उनकी फीस जो है वो सरकार भरती है।
प्राइवेट जो स्कूल हैं, अच्छे स्कूल हैं, बहुत ज़्यादा जो जिनमें समझ लो कि अमीर घरों के अगर बच्चे जाते हैं तो उनमें भी गरीब से गरीब बच्चा एडमिशन लेके पढ़ सकता है। लेकिन फिर एक नई प्रकार की समस्याएं आ जाती हैं उस स्कूल में उस बच्चे के साथ में। वो क्या समस्या रहती है कि अमीर जो बच्चे हैं वो क्या हैं, उनके घरों में उनको छोड़ने के लिए फोर व्हीलर नई नई लगी हुई है, अब लाने ले जाने के लिए भी लगी हुई है। स्कूल के अंदर यूनिफॉर्म तो कंपलसरी है, आप यूनिफॉर्म तो सरकार देती है, मगर इन सब चीज़ों का उस बच्चे के मस्तिष्क पर दुष्प्रभाव पड़ना शुरू होता है, तो वो उनके साथ मैच नहीं कर पाता है और देखने में ये आता है कि अगले साल वो उस स्कूल को ड्रॉप कर देता है। ठीक है, तो खैर वो अलग बातें हुई। तो शिक्षा का अधिकार ये आर्टिकल नंबर 21 ए में, इसको कोई हम नया अधिकार नहीं मानेंगे कि सात हो गए हैं, वो छह ही, उसी के अंतर्गत 21 ए के नाम से है। 22 इसमें लिखा है कि किसी भी व्यक्ति को बिना कारण बताए गिरफ्तार नहीं कर सकते, और गिरफ्तार किया जाता है तो 24 घंटे के अंदर अरेस्ट करने के विद इन 24 आवर उसे पास वाले मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत किया जाएगा। इसमें यात्रा में लगने वाले समय को हटा देंगे। लेकिन ये प्रावधान सभी प्रकार के क्राइम और सभी प्रकार के क्रिमिनल पर लागू नहीं होता है, है ना। जैसे अगर किसी को पोटा के तहत, टाडा के तहत, ये पोटा और टाडा जो कानून थे अब हटा दिए गए हैं, पहले बने थे अब हटा दिए गए हैं। मीसा कानून ये भी हटा दिया गया है, maintenance of internal security act. अभी एनएसए है, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, और यूएपीए बना हुआ है। तो इनके तहत अगर गिरफ्तार किया जाता है तो ये 24 घंटे की सीमा लागू नहीं होती है, है ना। तो इसमें ऐसा समझ लो कि यदि व्यक्ति ने अपराध किया है, अपराध किया है तो फिर करने के बाद ये वाला कानून लागू होता है कि 24 घंटे के अंदर उसे, लेकिन यदि उस संभावना है कि ये कर सकता है तो फिर उसके ऊपर ये लगा सकते हैं। तो ये थे कौन से अधिकार। दूसरा मौलिक अधिकार था स्वतंत्रता का। तीसरा मौलिक अधिकार आता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, आर्टिकल नंबर 23 से लेकर 24। दो आर्टिकल हैं, 23 में लिखा है कि मानव तस्करी, बलात्श्रम, इन सब पर प्रतिबंध लगाता है, यानी कि वैश्यावृत्ति नहीं करवा सकते, बलपूर्वक बाई फोर्स किसी से कार्य नहीं करवा सकते, बंधुआ मजदूरी नहीं करवा सकते, बॉन्डेड लेबर, फ्री में काम नहीं करवा सकते हो, है ना, जिसे बेगारी बोलते हैं। तो ये सब मौलिक अधिकारों के हनन के रूप में माना जाता है। क्लियर है ये बात? नेक्स्ट 24, इसमें यह कहा गया है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को खतरनाक स्थानों पर कार्य करने के लिए नहीं लगाया जाएगा, बाल श्रमिक प्रतिबंधित। तो ये शोषण से बचाने वाले दो अधिकार हो जाते हैं। फिर आते हैं धार्मिक स्वतंत्रता संबंधी अधिकार, 25 से लेकर 28 तक हैं, सारे हमें रटने हैं। पहले 25 नंबर का अधिकार कहता है कि लोकाचार और सदाचार की सीमाओं में कोई भी व्यक्ति अपने अंतरात्मा की आवाज़ पर किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकता है, उसे अपना सकता है। आप हिंदू हैं, आप मुस्लिम बन सकते हैं, आप ईसाई बन सकते हैं, आप यहूदी बन सकते हैं, सिख, बौद्ध, जैन, जिस धर्म को चाहो उस धर्म को अपना सकते हो। मगर आप अपनी इच्छा से कोई लालच दे करके आपका धर्म बदलवाए कि हम आपको पैसे देते हैं या आपका कर्जा माफ करवा देंगे, आप हमारे धर्म को स्वीकार कर लो, जैसा कि क्रिश्चियन मिशनरीज आदिवासी इलाकों में कर रही हैं और खूब सारा धर्म परिवर्तन हो भी रहा है, ठीक है, तो वो गैरकानूनी होता है। यहाँ लोकाचार और सदाचार की सीमाओं से मतलब ये भी है कि आप किसी ऐसे धर्म को स्वीकार नहीं कर सकते जो धर्म आ, लोगों के मतलब समाज में जिसकी स्वीकृति ना हो। जैसे किसी भी धर्म के व्यक्ति, उनकी शोभा यात्राएं जुलूस निकलते हैं, रामनवमी हो या उनका आ, या ताजिए निकलते हैं, कोई भी हो, कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन एक धर्म है आनंद मार्गी के नाम से, उन लोगों के शोभा यात्रा निकालने पर रोक लगी हुई है। वो तांडव नृत्य करते हुए, तांडव नृत्य जो शंकर जी ने किया था, तो उसमें नर मुंड खोपड़ियाँ ये सब, तो ये सब चीज़ें देख करके लोग थोड़े से डर जाते हैं, तो उनको इस पर प्रतिबंध लगा दिया है कि आप अपनी चार दीवारी के अंदर इसका उपयोग कर सकते हो, बाहर पब्लिक प्लेस पे इसका उपयोग नहीं कर सकते। ठीक है, तो 25 आर्टिकल जो है हमें किसी भी धर्म को स्वीकार करने के बारे में, इसका भी दुरुपयोग हुआ, मिसयूज हुआ, खासकर राजनेताओं के द्वारा और बॉलीवुड वालों के द्वारा। उन्हें एक से ज़्यादा शादियां करनी थी तो रातों रात मुस्लिम बन गए, चार निकाह कर लिए, है ना। एक हरियाणा के मंत्री थे, चांद मोहम्मद बन गए थे, धर्मेंद्र खुद जाकर के मुस्लिम धर्म स्वीकार कर लिया था। तो ये सब चलता रहता है। पच्चीस ए ये कहता है कि कृपाण धारण करना सिख धर्म का धार्मिक अधिकार है, यानी धर्म, क्योंकि 25 आर्टिकल ये कहता है कि आप धर्म को स्वीकार भी कर सकते हो और उस धर्म के हिसाब से उन चीज़ों का पालन भी कर सकते हो, प्रैक्टिस भी कर सकते हो। तो सिख के लिए पांच कंपलसरी चीज़ें हैं, केस, कच्छा, कड़ा, कंघा और कृपाण। तो वो कृपाण रख सकते हैं, उसको रोका नहीं जा सकता। 26 धार्मिक कार्यों की प्रतिपूर्ति के लिए आप चल या अचल संपत्ति ले सकते हैं, उसका प्रबंधन भी कर सकते हैं। चल संपत्ति यानी वाहन होगा, व्हीकल होगा, अचल यानी जमीन होगी। तो अगर आप हिंदू धर्म से हो, आप चाहते हो मैं मंदिर बनवाना चाहता हूँ, तो उसके लिए ज़मीन ले सकते हो, आप उस ज़मीन का मैनेजमेंट कर सकते हो, उस पर कोई हॉस्पिटल, कोई ट्रस्ट, लंगर, भंडारा कुछ भी चला सकते हो। तो इसकी स्वतंत्रता आपको मिली हुई है। मगर हमारे देश में हिंदुओं के सारे मंदिरों पर शासन ने, सरकार ने कब्जा जमा रखा है। सारे मंदिरों पर आप देखोगे, जबकि हमें संविधान में क्या कहता है, ये तो चूंकि हमारा निजी है, उस पर चढ़ावा जो आता है वो निजी लोगों का है भाई, सरकार थोड़ी है। तो लोग कई सारे विद्वान उसमें सलाह देते हैं कि मंदिरों की सारी संपत्ति सरकार को ले लेना चाहिए इनका। अरे तुमने कभी एक रुपए भी चढ़ाए थे क्या वहां जाकर? ये तो लोगों की श्रद्धा है, हु आर यू. खैर हमारे देश में चलता है। सत्ताईस, कोई भी धार्मिक कर नहीं लगाया जाएगा, यदि लगाया जाता है तो आप उस टैक्स को देने से मना कर सकते हो। यानी ऐसा कोई कर जिससे किसी एक धर्म को बढ़ावा दिया जाता हो, जजिया जैसा कर नहीं लगा सकते, और लगता भी है तो आप उसे देने से मना कर सकते हो। अट्ठाईस, कोई भी सरकारी सहायता प्राप्त, सरकारी मान्यता प्राप्त एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है तो उसमें धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। धार्मिक शिक्षा से यहाँ मतलब है कि किसी धर्म के पालन करने को बढ़ावा देने की शिक्षा नहीं दी जाएगी, और अगर ऐसा होता है तो उस लेक्चर को अटेंड करने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। लेकिन मान लो कि कहीं पर रिसर्च का काम होता है कि कोई रामायण की चौपाइयों पर रिसर्च करना चाहता है, वेदों के श्लोकों पर रिसर्च करना चाहता है, तो उसको मजबूर, वो उसको करना ही पड़ेगा भाई, वो इंस्टीट्यूट बना ही इसीलिए। ये हो गए धार्मिक स्वतंत्रता संबंधी अधिकार। नेक्स्ट आता है शिक्षा और संस्कृति, दो आर्टिकल हैं 29 और 30। उनतीस ये कहता है कि अल्पसंख्यक माइनॉरिटी जो है उनको अपनी भाषा, जो भी भाषा है उसको बनाए रख सकते हैं, चेंज करने के लिए, छोड़ने के लिए कोई मजबूर नहीं कर सकता। लिपि, उस भाषा को कैसे लिखते हैं, हिंदी को हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं तो उस लिपि को भी बनाए रख सकते हैं। और संस्कृति, जो भी उनकी कल्चर है, संस्कृति आंतरिक और बाहरी दोनों पक्षों का मिला जुला रूप है, तो किसी व्यक्ति को ये तीन चीज़ें छोड़ने के लिए नहीं कह सकते। हर अल्पसंख्यक इसको बना करके रख सकता है। आगे, कोई भी अल्पसंख्यक किसी भी शैक्षणिक संस्थान में जिससे सरकार से सहायता मिलती हो या सरकारी मान्यता से चलती हो, उसमें धर्म, जाति या भाषा के आधार पर एडमिशन लेने से नहीं रोक सकते। तीस नंबर, आप बने हुए इंस्टीट्यूट में एडमिशन नहीं लेना चाहते तो आप अपनी पसंद की शैक्षणिक संस्थाएं खुद स्थापित कर सकते हो। धर्म के जैसे कई सारी संस्थाएं बनी हुई हैं, जामिया मिलिया इस्लामिया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है ना, इंदौर में भी आपको मिल जाएंगे, क्रिश्चियन क्रिश्चियन एमिनेंट कॉलेज हो गया। तो ये सब किसमें आ गया? संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। नेक्स्ट जो आर्टिकल था, नेक्स्ट जो फंडामेंटल राइट था, उसे समाप्त कर दिया, राइट टू प्रॉपर्टी के नाम से था। क्योंकि देश को विकास करना था, ये अधिकार उस विकास के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर रहा था। यानी अगर आपकी संपत्ति है तो बिना आपकी अनुमति के कोई उसे नहीं ले सकता। तो संपत्ति है, प्रॉपर्टी है, तो उस पर सड़कें बनेंगी, बांध बनेंगे, रेलवे लाइन बिछाई जाएगी, तो सभी अगर मना कर देंगे तो ये सब काम हवा में नहीं हो सकता। इसलिए इसको अब विधिक अधिकार बना दिया गया है, आर्टिकल 300 ए में शिफ्ट कर दिया गया है। अंतिम है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, तो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज क्या कहता है? उपचार किसका होता है भाई? बीमार का ना। अब यहां बीमार कौन है? मौलिक अधिकार बीमार हो जाते हैं। तो आर्टिकल नंबर 32 एक है जिसमें बोला गया है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने आर्टिकल नंबर 32 को भारतीय संविधान की आत्मा या हृदय कहा। पांच प्रकार की रिट जो है वो इसके तहत जारी की जाती हैं। इन रिटों को सुप्रीम कोर्ट जारी करेगा तो आर्टिकल नंबर 32 लगेगा और हाई कोर्ट जारी करेगा तो 226 लगेगा। इन दो के अलावा संसद प्रावधान करके कोई अन्य व्यवस्था भी कर सकती है। ये पांच रिट जो हैं, पहली रिट जिसे बोलते हैं हेबियस कॉर्पस, लैटिन भाषा के शब्द हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। दूसरा है मैंडेमस, परमादेश। तीसरा है क्यो वारंटो, अधिकार प्रक्षा। चौथा है प्रोविजन यानी प्रतिषेध, और पांचवी है सर्टियोररी यानी कि इसे बोलते हैं उत्प्रेषण। पहली रिट देखें हेबियस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण। इसमें ये रिट ये है, कहती है कि किसी भी व्यक्ति को बिना किसी प्राधिकार के, प्राधिकार का मतलब होता है अथॉरिटी, अधिकार, सत्ता, बिना प्राधिकार के बंधक बनाकर नहीं रख सकते किसी भी व्यक्ति को। अगर इसका अर्थ होता है सशरीर प्रस्तुत करना, तो किसी को बंधक बनाया गया है तो सुप्रीम कोर्ट इस रिट के द्वारा उस व्यक्ति को अपने सामने सशरीर प्रस्तुत करने का आदेश देता है। मान लो पुलिस ने किसी को गिरफ्तार कर लिया और उसकी गिरफ्तारी शो नहीं कर रहा है, तो इस रिट के द्वारा पुलिस उसको खोज करेगी, किया उसी ने है, बंधक बना के रखा है, लेकिन एक्टिंग तो दिखाएगी कि हाँ हम इसको हम लेकर आए ना। तो इस रिट का प्रयोग सार्वजनिक और निजी दोनों के विरुद्ध कर सकते हैं। प्राइवेट लोग भी अगर किसी को बंधक बनाते हैं, किसी ऑफिस में काम करते हो और वहाँ बंधक बना लिया कि काम खत्म होने तक जा नहीं सकते, तो उसके खिलाफ भी ये रिट लाई जा सकती है। ठीक है, दूसरी आती है मैंडेमस।
पहले वाले में ये ध्यान रखना कि न्यायालय पूछ, उससे उन कारणों की जांच करेगा कि वास्तव में गिरफ्तार करने का अधिकार था भी कि नहीं, ठीक है ना। आ रहा है समझ में? राष्ट्रपति के खिलाफ जारी कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं ना। जेल में बंद व्यक्ति के विरुद्ध ये जारी की जा सकती है बंदी प्रत्यक्षीकरण। कोई व्यक्ति जेल में बंद है, उसके खिलाफ ये बंदी प्रत्यक्षीकरण की रिट जारी की जा सकती है? बोलिए जल्दी, कैसे? जेल में किसे भेजा गया? कैदी को, मतलब किसने भेजा? अदालत ने ना। तो अदालत अपनी मर्जी से भेज रही थी क्या? कानून के तहत भेजा है ना, यानी अथॉरिटी है उसकी कि नहीं? तो फिर उसके खिलाफ कैसे जारी कर सकते हो? पूछ, जेल में किसने भेजा? पुलिस स्टेशन में पुलिस रखती है पूछताछ के लिए। जेल भेजने का, जेल में भेजने का अधिकार सिर्फ जज को होता है, न्यायालय को होता है, पुलिस को नहीं होता है। वो अपने लॉकअप में रख सकती है, अपने हवालात में रख सकती है, जेल नहीं भेज सकती, ठीक है ना। तो जेल में बंद है मतलब अथॉरिटी के द्वारा उसके उसके विरुद्ध ये जारी नहीं की जा सकती है। ओके, मैंडेमस, परमादेश, कोई भी लोकाधिकारी अपने कर्तव्यों का जब पालन नहीं करता है तो उससे उसके कर्तव्य पालन के लिए इस रिट का उपयोग करते हैं। इसका निजी लोगों के खिलाफ यूज नहीं कर सकते, राष्ट्रपति और राज्यपाल के विरुद्ध इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। क्यो वारंटो अधिकार परीक्षा होती है, मतलब पब्लिक पोस्ट पर कोई गैर कानूनी ढंग से कब्जा कर ले, लोक नियोजन पर, लोक पद पर अनाधिकृत रूप से अधिकार कर ले, तब उससे न्यायालय उसकी योग्यता संबंधी प्रश्न पूछता है। मान लो मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान सीएम है, दूसरा उनकी पार्टी का व्यक्ति और सीएम बन के बैठ जाए, तब दो, एक पद पर दो लोग कैसे रहेंगे? तो उन दोनों से या किसी एक से न्यायालय पूछ सकता है कि आप इस पद पर बैठने की क्या योग्यता है। यूपी में ऐसा हुआ था, कल्याण सिंह सीएम थे और वहां के राज्यपाल रोमेश भंडारी ने एक दूसरे व्यक्ति जगदम्बिका प्रसाद को सीएम बना दिया। अब कल्याण सिंह अपने मंत्रियों के साथ मीटिंग ले रहे हैं और वो शपथ ले रहे हैं, तो ए, एक समय में दो लोग हो गए सीएम, कंफ्यूजन रहेगा ना। तो ऐसी स्थिति में ये अधिकार परीक्षा रिट आती है और इसका प्रयोग सिर्फ सार्वजनिक पद के खिलाफ किया जा सकता है। नेक्स्ट है प्रोविजन और सर्ट्यूररी, ये दोनों एक जैसी स्थिति में आती है। जब कोई प्रकरण किसी अदालत में आए और उस प्रकरण पर उस अदालत की अधिकारिता नहीं है, मतलब ऐसे कोर्ट में प्रकरण पहुंच जाता है जो कोर्ट उस कानून, उस मुकदमे को सुनने के लिए अधिकार नहीं रखता है, तब ऐसी स्थिति में उस पर रोक लगाने के लिए प्रतिषेध आती है।
मान लो कि किसी के बीच झगड़ा हुआ ग्वालियर में और यहाँ इंदौर की अदालत में केस चलने लगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, तो ये गैर कानूनी है, आपकी अथॉरिटी में नहीं आता है। अरे जो अपराध हुआ था कौन से थाना क्षेत्र में, कौन से वहाँ पर हुआ था, वहाँ चलेगा। या दूसरा उदाहरण लिखा हुआ है, मान लो नर्मदा नदी के पानी को लेकर दो राज्यों में विवाद हो जाए और किसी एक हाई कोर्ट में उसकी सुनवाई होने लगे, तब उस पर रोक लगाने के लिए ये रिट आती है, क्योंकि दो राज्यों के बीच के विवाद सुप्रीम कोर्ट में सुने जाएंगे। सुनवाई से पहले ये रिट आती है, मतलब सुनवाई से अर्थ है डिसीजन के पहले, निर्णय आने के पहले ये रिट आती है। अब निर्णय आ गया हो तब तक किसी ने ध्यान नहीं दिया, तो निर्णय जो है वो गैर कानूनी है, तो उस निर्णय के क्रियान्वयन पर ये रिट आती है, उत्प्रेषण। ठीक, तो ये दो रिट लास्ट की सर्टियोररी एंड प्रोहिबिशन न्यायालय या अर्ध न्यायिक संस्थाएं। अर्ध न्यायिक संस्थाओं से अर्थ है जैसे काम तो करती हैं न्याय का, मगर किसी विशेष मुद्दे पर, जैसे एनजीटी सिर्फ पर्यावरण संबंधी मामले देख रही है, कंज्यूमर फोरम सिर्फ उपभोक्ता संबंधी मामले देख रहा है, तो उनके खिलाफ इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो ये हो गए फंडामेंटल राइट कंप्लीट। मानव अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, हाँ कुछ मिलते जुलते जरूर हैं। मानव अधिकार इसके लिए अलग से संसद ने कानून बनाया हुआ है, ह्यूमन राइट्स एक्ट 1993, उसके तहत ये काम करते हैं। तो मानव अधिकार आयोग जो है वो 10वीं यूनिट में दिया गया है, पहले ये एक्ट पढ़ते थे बट अब नहीं। तो ऐसे करके आपका ये पार्ट 3 पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाता है। जिम्मेदारी आपकी और बढ़ गई, पुराना याद करना था, साथ ही साथ अभी आर्टिकल और करने हैं। क्या मिस्टर मंगल पांडे? करूंगा नहीं, करने ही पड़ेंगे भाई। ओके, आगे निर्देशक तत्व, फंडामेंटल ड्यूटीज, और फिर उस पर चलेंगे राष्ट्रपति, संसद, ये सब चीजें। तो जितना अभी से करोगे उतना।